हेलो दोस्तों, रणथम्भौर Classes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और तैयारी एग्जाम की सीरीज़ के अंदर आज अपना नेक्स्ट क्लास रहेगी सर्वे की, ठीक है। और सर्वे के अंदर आज अपन पढ़ने वाले हैं Trigonometrical levelling. जैसा कि अपन ने लास्ट क्लास के अंदर, अ, levelling से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस किए थे, यानी हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट बेसिस पे एंड कर्वेचर और रिफ्रैक्शन करेक्शन की मैंने बात करी थी, ठीक है। आज ही क्लास के अंदर अपन बात करेंगे कि अपनी जो Trigonometrical levelling होती है वो क्या होती है, ठीक है। और मैंने आपको लास्ट क्लास के अंदर बोला था कि जब अपन अगली क्लास जो करेंगे तो उसके अंदर मैं आपको जैसे रिफ्रैक्शन और curvature correction से रिलेटेड क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। उससे पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको Trigonometrical levelling के बारे में बता देता हूँ, उसके बाद में अपन बात करेंगे उस क्वेश्चन की, ठीक है। यानी कि कर्वेचर और रिफ्रैक्शन से जो क्वेश्चन है आता है, ठीक है, किस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है उस क्वेश्चन के बारे में अपन जो है बात करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आज मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा Trigonometrical levelling कि अपनी Trigonometrical levelling कितने तरीके की होती है, ठीक है, इसके अंदर जितने टाइप्स अपने हो जाएंगे, कितने टाइप से अपन ऑब्जर्वेशन ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में थोड़ा सा जो टाइम निकाल के अपन क्या करेंगे, एक उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से जो है आपको एक चीज़ मैं बता दूं कि जब भी अपन levelling करते हैं तो मैंने आपको बताया था कि levelling के अलग-अलग टाइप्स होते हैं। तो Trigonometrical levelling के अंदर भी अपन क्या करते हैं कि आपका कोई भी ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट का एलिवेशन पता कर सकते हैं, उस ऑब्जेक्ट का एलिवेशन पता कर सकते हैं विदाउट, विदाउट जो आपका, आ, मतलब कि मैं बात करता हूं जैसे auto level, dumpy level, tilting level, यानी कि जब अपने पास में levelling इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल नहीं है, ठीक है, तो उस केस में भी अपन क्या कर सकते हैं कि कोई भी अगर आपका ऑब्जेक्ट है तो उसका एलिवेशन फाइंड आउट कर सकते हैं with the help of, uh, theodolite, ठीक है। थियोडोलाइट की हेल्प से अपन उससे क्या कर सकते हैं, उसका एलिवेशन पता कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको एक चीज तो पता चल गई होगी कि Trigonometrical levelling है, जैसे नाम से पता चल रहा है कि इसके अंदर कहीं ना कहीं अपन trigonometric का यूज करेंगे, यानी कहीं ना कहीं अपन क्या करेंगे, trigonometric का यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से जो है अगर इसकी सिंपल डेफिनेशन की अगर मैं बात करूं तो सिंपल सी मैंने डेफिनेशन लिखी है कि Trigonometric levelling होता क्या है, ये एक प्रोसेस होती है, ठीक है। क्या प्रोसेस है, यानी कि trigonometrical levelling is the process to determination of the differences of the elevation of object. कोई भी जो आपके ऑब्जेक्ट है उनके बीच में जो आपका डिफरेंस है एलिवेशन का, ठीक है, या स्टेशन है आपके, उनके बीच में अगर अपन ऑब्जर्वेशन पता करते हैं विद the help of किसके हेल्प से, वर्टिकल एंगल की हेल्प से, किसकी हेल्प से, वर्टिकल एंगल की हेल्प से अपन क्या कर सकते हैं, उसका एलिवेशन पता कर सकते हैं with the with the vertical angles and non distances. और उसके अंदर अपन को डिस्टेंस भी पता होती है, यानी कि दो पॉइंट आपके कोई भी स्टेशन है उन स्टेशन के बीच के अगर अपन को डिस्टेंस पता है कि इस पॉइंट से उस पॉइंट का क्या आरएल रहेगा, ठीक है, कोई भी आपका ए पॉइंट बी पॉइंट अभी जो अपन एग्जाम्पल के हेल्प से समझ लेंगे। जैसे सपोज that अगर मान लो कि यहाँ पे आपका कोई ऑब्जेक्ट है, सपोज that ये आपका ग्राउंड है, ठीक है, इस तरीके से, और आप यहाँ पे खड़े हो, यहाँ पे आपका एक पॉइंट है ए और ये, ये पॉइंट आपका बी है, ठीक है। और यहाँ पे अगर कोई आपका बिल्डिंग है और इस पे जो ऑब्जेक्ट दिया हुआ आपका सी, तो इस पॉइंट का इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में क्या आरएल आएगा, यानी कि जो आपका ये पॉइंट था ए पॉइंट, इसके रेस्पेक्ट में इस पॉइंट के टॉप का आपके आरएल क्या आएगा, तो उसको भी अपन जो फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। उसमें क्या करना पड़ेगा, अपन को एक थोड़ी लाइट अपन यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। अभी जो आप रफली समझ लो, उसके बाद अपन जो इसको कर लेंगे। तो यहाँ से जो है आपको पता है कि एक तो हॉरिजॉन्टल आपकी एक्सिस जाती है, और यहाँ से इस हॉरिजॉन्टल के रेस्पेक्ट में आप क्या करोगे, यहाँ से एक एंगल फाइंड आउट कर लोगे जिसको मैं नाम देता हूँ थीटा, ठीक है। और यहाँ से अपन अगर डिस्टेंस अपन को पता है, यानी कि डिस्टेंस अपन मेजर करते हैं with the help of tape और चेन, तो टेप और चेन से जब मैंने डी पता कर लिया, जब मेरे पास में अल्फा एंगल है, तो सीधी सी बात है कि यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, इसकी हाइट, क्योंकि ये तो हो जाएगा मेरा एच ओ आई, यानी कि ये तो क्या हो जाएगी H O I, height of instrument, और ये क्या हो जाएगा मेरा, ये हो जाएगी मेरी ऑब्जर्वेशंस, जो आपकी ये हाइट निकल के आएगी, क्योंकि आपके पास बेस पता है, एंगल आपको पता है, ठीक है। जब एंगल पता है, बेस पता है, तो आप जो आराम से हाइपोटेनस का फॉर्मूला यानी जो अपना trigonometry है उसको है, उसके हेल्प से अपन क्या पता कर सकते हैं, अपन पता कर सकते हैं कि अपनी ये हाइट क्या आएगी, ठीक है। ये आपको जो फॉर एग्जांपल अपन ने समझाया भी, आगे इसको जो डिटेल से पढ़ लेंगे, ठीक है। जब केस आएगा, जो आपके केसेस, जो तीन केसेस की मैं बात करूंगा trigonometry के अंदर, तो उन तीनों केसेस के हेल्प से अपन जो इसको कर सकते हैं, ठीक है। अब ये जो मैंने दो लाइन लिखी है, एक यहाँ पे दो पॉइंट लिखे हैं, ये क्या आपके कि जब भी अपन trigonometrical levelling करते हैं, जब भी अपन ट्रिग्नोमेट्रिक levelling करते हैं तो वहां पे अपन दो हेड को साथ में लेके चलते हैं, यानी कि दो हेड की हेल्प से अपन कर सकते हैं। एक तो होता है आपका observation for height and distance, और दूसरा होता है आपका जियोडेटिकल ऑब्जर्वेशन। जब भी अगर आपको वाइड लेवल पे, यानी कि बहुत ज़्यादा बड़े एरिया का अगर आप, आ, मतलब कि जैसा कि आ, दो पॉइंट आपके बहुत ज़्यादा मतलब दूरी पे अवेलेबल है, ठीक है, यानी कि उनके बीच में डिस्टेंस ज़्यादा है, तो वो डिस्टेंस अपनी क्या करेगी, वो दोनों डिस्टेंस के बीच में अगर अपन को, क्योंकि वहां पे आपका क्या होगा, कर्वेचर और रिफ्लेक्शन का करेक्शन भी आपको देना पड़ेगा, तो उसको बोलते हैं अपन जियोडेटिकल ऑब्जर्वेशन। एंड एक होता है आपका हॉरिजॉन्टल, यानी कि अगर मैं बात करता हूं कि observation for height and distance, जैसा कि मैंने आपको भी बताया था, ठीक है। तो ये आपका एक प्रोसेस होता है, सिंपल सा प्रोसेस है, जिसमें अपन क्या करते हैं, वर्टिकल जो आपका एंगल होता है, तो वर्टिकल एंगल की हेल्प से कोई भी दो पॉइंट के बीच के, दो स्टेशन के बीच के अपन एलिवेशंस पता कर सकते हैं। ये होता है अपना trigonometrical levelling. बिल्कुल सिंपल, आपको जो इसको समझते हुए चलना है। और इससे किस तरीके के क्वेश्चन आपके यूनिट एग्जाम में या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं, उनके बारे में मैं यहाँ पे बात करूंगा, ठीक है। चलो अब अगर मैं बात करता हूं कि जो अपना हाइट एंड डिस्टेंस ऑब्जर्वेशन जो होता है, इसके अंदर अपने को किस तरीके से जो आपका एलिवेशन है उसको पता करना होता है। तो एलिवेशन को पता करने के लिए अभी जो फिलहाल मैं आपको हाइट एंड डिस्टेंस मेथड की बात कर रहा हूँ, यानी कि हाइट ऑफ डिस्टेंस से ऑब्जर्वेशन कैसे निकालते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको हाइट, यानी कि अगर अब मैं बात करता हूँ इसकी, ठीक है, तो यहाँ से आपको क्या है कि तीन केस देखने को मिलेंगे, यानी थ्री केस देखने को मिलेंगे, और तीन केस क्या होंगे वो उन केसेस की अपन बात कर लेते हैं। जैसे अगर आपको कोई पॉइंट दिया हो, जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल देके बताया, अगर यहाँ पे आपको कोई पॉइंट दिया है ए और बी, ए और बी अगर आपको दो पॉइंट दिए हुए हैं, इन दोनों पॉइंट के बीच में आपको एलिवेशन पता करना है, ठीक है। ए पॉइंट बी पॉइंट आपका यहाँ पे था और क्यू पॉइंट आपका यानी कोई बिल्डिंग की हाइट है, तो उस बिल्डिंग की, अब इससे क्या है कि अपन एक तो क्या पता कर सकते हैं, एक तो हाइट पता कर सकते हो और डिस्टेंस भी आप जो इसे मेजर कर सकते हो, डिस्टेंस भी आप जो पता कर सकते हो, ठीक है। तो ये तीन केसेस अपने बनते हैं। तो तीनों केसेस की अगर मैं बात करता हूं तो आपका जो केस फर्स्ट होता है, यानी कि अगर केस फर्स्ट की मैं बात करता हूं तो ये क्या कहता है कि अपना जो भी आपका ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट के बीच में और जहां पर आपने अपना इंस्ट्रूमेंट यानी थ्योडोलाइट जो लगाया हुआ है उनके बीच में डिस्टेंस नोन है, पता है आपको, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका केस नंबर फर्स्ट। यानी कि अगर मैं बात करता हूं कि केस फर्स्ट के अंदर क्या होगा आपका, जो बेस ऑफ ऑब्जेक्ट रहेगा, क्या base of object, base of object, जो भी आपका ऑब्जेक्ट है उसका जो बेस है वो आपका क्या है, एक्सेसिबल है। क्या है आपका, एक्सेसिबल है, यानी कि उसको जो आप एक्सेस कर सकते हो, मेजर कर सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट केस के अंदर बेस ऑफ ऑब्जेक्ट आपका एक्सेसिबल हो जाएगा। सेकंड केस आपका क्या बनता है, अगर सेकंड केस की मैं बात करता हूँ, यहाँ कि यहाँ पे अपन बात करेंगे केस नंबर सेकंड की, ठीक है। तो केस सेकंड अपना क्या कहता है कि फर्स्ट हो गया आपका base of object is accessible, ये एक्सेसिबल है, और दूसरा क्या बन जाएगा कि आपका base of object, base of object, object is inaccessible, base, uh, base of object inaccessible, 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 ठीक है। इनएक्सेसिबल की यहाँ पे बात हो रही है कि आपका बेस जो ऑब्जेक्ट का है वो इनएक्सेसिबल है, और इसके अंदर एक कंडीशन आपकी लग जाती है। क्या कंडीशन लग जाती है कि इनएक्सेसिबल तो है ही, ठीक है, ये क्योंकि इसके अंदर आपकी कंडीशन भी आपको पता करनी, क्योंकि ये आपका जो है यानी base of the object inaccessible आपका केस थर्ड में भी आएगा। लेकिन उस केस में आपका क्या होगा कि यहाँ पे आपका केस क्या है कि जो केस है base of object inaccessible, but आपके जो इंस्ट्रूमेंट है, जो आपके इंस्ट्रूमेंट है वो आपके सेम वर्टिकल प्लेन के अंदर है। किसके अंदर है, सेम वर्टिकल प्लेन के अंदर। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि एन इंस्ट्रूमेंट्स या an instrument, sorry, an instrument, instruments are in same vertical plane, same vertical plane, ठीक है। वर्टिकल प्लेन और हॉरिजॉन्टल प्लेन की अपन जो लास्ट क्लासेस के अंदर बात कर चुके हैं। अगर जिसने, जिसको अगर ये समझ में नहीं आ रहा हो कि वर्टिकल प्लेन क्या होता है और हॉरिजॉन्टल प्लेन क्या होता है, तो आप जो है सर्वे की क्लासेस को स्टार्टिंग से देखना स्टार्ट कर दो, वहां पे जो अपन ने इसको जो डिटेल से डिस्कस किया है। अगर फिर भी समझ में नहीं आता है तो अपन आगे जब इस केस की बात करेंगे तो वहां पे भी आप जो इसको समझ सकते हो, ठीक है। आपका क्या होगा कि distance instrument stations are in same vertical plane, same vertical plane as the elevated object, as the plane as the elevated object, plane as the elevated, as the एलिवेटेड ऑब्जेक्ट, ठीक है, ऑब्जेक्ट। तो अब यहां से अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, अगर मैं बात करता हूं, अगर आपको इतना ही दिया हुआ कि इंस्ट्रूमेंट आपका सेम वर्टिकल प्लेन के अंदर है या नहीं है, तो सेम वर्टिकल प्लेन का मीन्स क्या होता है कि जब भी आपका कोई ग्राउंड है, सपोज that, यहाँ पे थोड़ा सा मैं एग्जांपल से भी समझाता हूँ, उसके बाद में अपन आगे देखेंगे, ठीक है, उसको डिटेल से आगे पढ़ेंगे। जैसे कि सपोज that आपका कोई बिल्डिंग है, ठीक है, कोई भी बिल्डिंग हो सकता है एक्स वाई जेड, ठीक है, एक्स वाई जेड कोई बिल्डिंग हो सकता है, ये आपका ग्राउंड है और यहाँ पे आपको ने लगाया क्या, स्टेशन, ठीक है, स्टेशन लगा रखा है कि इस पॉइंट से मेरे को क्या देखना है, इसका हाइट पता करनी है। ये मेरी हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाएगी, ठीक है, ये क्या हो जाएगा अपना हॉरिजॉन्टल लाइन, और इसके बीच में मैं क्या करूंगा, एक वर्टिकल एंगल पता करना होगा, ठीक है, यहाँ से जो है इसको लाइन खींच देता हूँ, ये आपका हो जाएगा वर्टिकल एंगल, टॉप पे है ये, ठीक है, ध्यान रखना है टॉप पे है। तो ये अपना क्या हो जाएगा, इसके बीच में वर्टिकल एंगल, जिसको मैंने नाम दे दिया अल्फा, ठीक है। अब जो ये अल्फा एंगल है, ये अल्फा एंगल है, ये अपन ने पता कर लिया, लेकिन आप क्या है कि ये जो डिस्टेंस है, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस है, क्या लिखा हुआ है, base of object is inaccessible. Point पे ध्यान देना है आपको, वर्ड पे ध्यान देना है कि इनएक्सेसिबल यानी कि इनके बीच के डिस्टेंस को अपन मेजर नहीं कर सकते, इनके बीच के डिस्टेंस को अपन क्या है, मेजर नहीं कर सकते, यानी कहीं ना कहीं इसके अंदर या तो हो सकता है कोई रिवर आ गई हो, कोई खड्डा आ गया हो, कोई तालाब हो, ठीक है, उस केस में अंदर अपन क्या कर सकते हैं, इसको अवॉइड करेंगे कि आपका ये डिस्टेंस है, इसको मेजर नहीं कर सकते, कोई ना कोई ऑब्स्टेकल है। तो इसके लिए अपन को क्या है कि दो इंस्ट्रूमेंट की जरूरत पड़ेगी, और एक इंस्ट्रूमेंट मैंने सपोज that यहाँ पे लगा दिया, ठीक है, एक इंस्ट्रूमेंट मैंने यहाँ पे लगा दिया इस तरीके से, ठीक है, ये मैंने एक और इंस्ट्रूमेंट लगा दिया। अब मैंने एक तो एंगल पढ़ा यहाँ से, जिसको यानी नियरेस्ट अगर मैं पढ़ रहा हूँ यहाँ से, तो इसको मैंने नाम दे दिया, ये एक और लगा दिया और इसका नाम दे दिया मैंने अल्फा वन, ये हो गया मेरा अल्फा टू, ठीक है, दो एंगल पढ़ लिए। लेकिन अब इसके बीच की डिस्टेंस यानी दोनों इंस्ट्रूमेंट आपके जो है, इन दोनों के बीच के डिस्टेंस में मेजर कर सकता हूं with the help of tape and chain. Clear है। अब बात आती है कि सेम वर्टिकल प्लेन का मीन्स क्या हुआ। सेम वर्टिकल प्लेन का मीन्स है कि जब आप इस यानी कि इस जगह से देख रहे हो, इस जगह से अगर आप देख रहे हो तो क्या है ये, इस जगह से अगर आप देख रहे हो तो ये क्या देख रहा है कि ये जो इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ है ये भी आपका सेम उसी डायरेक्शन में देख रहा है, यानी कि बिल्कुल आपका एक इसको कह सकते हैं कि रेंज में सीध में है, ठीक है, रेंज में सीध में, और इनका वर्टिकल प्लेन से नहीं सेम है, यानी कि अगर इनको रोटेट करेंगे तो आपका ये इसी डायरेक्शन में यही एंगल शो करेगा, जैसा कि आपने अल्फा वन और अल्फा टू एंगल देखा हुआ है, ठीक है। यानी कि जो आपका टेलीस्कोप है वो आपकी सेम वर्टिकल प्लेन के अंदर मूवमेंट लेगी, जो आपका जो वर्टिकल सर्किल होता है तो वर्टिकल सर्किल आपको उसी डायरेक्शन में मूव करेगा, ठीक है, ये चीज क्लियर है। तो ये इसको बोलते हैं अपन सेम वर्टिकल प्लेन, ठीक है, ये होता है आपका केस नंबर सेकंड। अब थर्ड केस क्या कहता है, ठीक है, थर्ड केस की अगर मैं बात करता हूं, ये तो गया केस नंबर सेकंड, क्या बेस है आपका, जो बेस है base of object is inaccessible. अगर केस थर्ड की मैं बात करता हूं, यहाँ पे लिखेंगे आप case number third, case number third, ठीक है। तो थर्ड केस अपना क्या कहता है कि बेस ऑफ ऑब्जेक्ट सेम यही रहेगा, base of object inaccessible, ये भी इनएक्सेसिबल है, बट, बट क्या हो जाएगा यहाँ पे, और इसके अंदर कंडीशन लग जाएगी कि यहाँ पे एन मत लिखना, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट लिखना directly, and instruments, instruments are not in, are not in same vertical plane, same vertical plane, ठीक है। या इसकी जगह लिखा हुआ मिल सकता है कि इंस्ट्रूमेंट्स are not in, या instruments are in, instruments are in, in different vertical plane, क्या लिखा हुआ मिल सकता है, different vertical plane, vertical plane, ठीक है, डिफरेंट वर्टिकल प्लेन, ये भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है। तो आपको ध्यान क्या रखना है, अपन को ध्यान रखना है कि फर्स्ट केस अपना क्या था कि base of object is accessible, accessible था, अपन डिस्टेंस जो आराम से मेजर कर लिया और उसके साथ में अपन ने निकाल ली उस ऑब्जेक्ट की हाइट और एलिवेशन दोनों चीज। अगर सेकंड केस आपका फंस जाए कहीं ना कहीं जिसके अंदर आप डिस्टेंस मेजर नहीं कर सकते, ठीक है, और आपका जो बेस अनएक्सेसिबल है डिस्टेंस मेजर नहीं कर सकते, बट वहां पे क्या है कि आपका इंस्ट्रूमेंट लगाने के लिए अपने पास जगह है और सेम वर्टिकल प्लेन के अंदर अपन इंस्ट्रूमेंट लगा सकते हैं, तो उसमें आपका क्या हो जाएगा, केस नंबर सेकंड लग जाएगा, यानी कि आपका ये वाला केस लगेगा। और अपन इनकी जो डिटेल से आ, बात करेंगे, डिटेल से डेरिवेशन करेंगे कि किस तरीके से आपका जो है हाइट निकल के आएगी, एलिवेशन निकल के आएगा। बेसिकली जो ये मेथड्स है, अगर trigonometrical levelling की अगर मैं बात करता हूँ तो trigonometry की जो levelling होती है वो अपनी एक तो कोई भी बिल्डिंग होता है, ठीक है, हाई राइज बिल्डिंग है या कोई भी अपना कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, उस ऑब्जेक्ट की हाइट पता करने के लिए, ठीक है, कि बेस से उस पॉइंट यानी टॉप पॉइंट था आपका, उसकी हाइट कितनी थी, तो उस हाइट को अपन जो मेजर करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। या फिर अपन को पता चल जाए कि इस पॉइंट का यानी बेस पे जो आपका जमीन के ऊपर कोई पॉइंट आपका बेंचमार्क है, उस पॉइंट का अगर आरएल आपको पता है तो उसकी हेल्प से यानी कि आपका ट्रिग्नोमेट्रिकल हेल्प levelling की हेल्प से अपन अपने जो कोई भी आपका ऑब्जेक्ट है जो टॉप है, तो उस टॉप जो फ्लोर है या टॉप आपका जो है किसी भी ऑब्जेक्ट का, तो वहां तक अपन क्या कर सकते हैं, उसका आरएल पता कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज होती है किसके अंदर, trigonometrical levelling के अंदर। तो केस नंबर थर्ड क्या हो गया कि base of object inaccessible, instruments are in, are in not in same vertical plane और डिफरेंट वर्टिकल प्लेन। तो ये क्या कहना चाह रहा है कि जब भी आपका कोई ये ऑब्जेक्ट है, सपोज that ये आपकी बिल्डिंग थी, ठीक है, बिल्डिंग का ये अपन जो एग्जांपल ले लेते हैं, ये आपका कोई ग्राउंड है, ठीक है, तो एक इंस्ट्रूमेंट आपने यहाँ लगा रखा है, ठीक है, और यहाँ से आप जो एंगल देख रहे हो कहीं ना कहीं, एक इंस्ट्रूमेंट आपने कहीं ना कहीं यहाँ पे लगा रखा है, ठीक है, ये भी आपको ग्राउंड है, ठीक है, इस तरीके से एरिया, एक इंस्ट्रूमेंट यहाँ लगा दिया, एक इंस्ट्रूमेंट वहां लगा दिया, और देख रहे हो आप किसी तीसरी चीज को, ठीक है। तो ये इंस्ट्रूमेंट आपको क्या है, सेम वर्टिकल प्लेन के अंदर नहीं है, यानी कि एक तो वहां से देखेगा और एक आपका यहां से देखेगा, ठीक है। तो वो आप क्या हो जाएंगे, क्योंकि ये जब अगर ये थोड़ा सा ऊपर बन गया, ठीक है, इसको बिल्डिंग की हाइट को थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं अपन, ठीक है, यहाँ तक कर देते हैं, और ये इंस्ट्रूमेंट लगा रखा है मैंने यहाँ पे, ठीक है, ये ग्राउंड है, यहाँ पे भी ये भी ग्राउंड है, ठीक है। तो यहाँ से मैंने देखा तो एक तो एंगल क्या हो जाएगा, एक तो एंगल मेरा ये पड़ेगा, यानी कि हॉरिजॉन्टल से पड़ेगा कहीं ना कहीं, और एक एंगल ये पड़ेगा, इसका भी क्या हो जाएगा, ये हॉरिजॉन्टल, और एक एंगल ये हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब इन पे क्या होता है कि ये डिस्टेंस यानी कि इनके बीच की डिस्टेंस अपन को पता नहीं है कि कितना डिस्टेंस है। तो अब अपन क्या करेंगे, इन दोनों के पॉइंट के बीच के, यानी कि दो इंस्ट्रूमेंट आपके जो लगे हुए हैं, इन दोनों पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को अपन मेजर कर लेंगे डी, ठीक है। यानी कि किसके हेल्प से, चेन और टेप के हेल्प से। अब यहाँ से आपको एक चीज पता चल रही होगी कि एक तो पॉइंट हो गया आपका ये, एक पॉइंट हो गया आपका ये, और एक पॉइंट हो गया ये, तो इनके बीच में भी एक आपको हिडन ट्रायंगल दिखाई होगा देगा, जो आपका कहाँ बनेगा, वो बनेगा आपका अर्थ की सरफेस पे, यानी कि उस ग्राउंड के ऊपर, ठीक है। ये ट्रायंगल आपका एक बन जाएगा, एक ट्रायंगल आपको वर्टिकल बनेगा, एक ट्रायंगल आपको हॉरिजॉन्टल बनेगा। तो अब देखो ये जो है, क्योंकि यहाँ पे जब अपन ने इंस्ट्रूमेंट लगा रखा है, यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट लगा रखा है, तो आपको पता है कि थियोडोलाइट जो होता है, मैंने आपको क्या बताया कि थियोडोलाइट एकमात्र ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो वर्टिकल एंगल तो मेजर करेगा ही करेगा, यानी कि जो ये एंगल आपका, ये अल्फा टू है और ये अल्फा वन था, ठीक है, ये एंगल तो मेजर करेगा ही करेगा, इसके साथ साथ ये क्या करेगा, अपना हॉरिजॉन्टल एंगल भी मेजर कर देगा, that is theta one, that is theta two, ठीक है। क्योंकि यहां से मैंने इस पॉइंट को ऑब्जेक्ट किया, उसके बाद में इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में देके इस पॉइंट को जो मैंने कोइंसाइड कर लिया, और कोइंसाइड करते मेरा क्या आ गया, एंगल आ गया थीटा वन, ठीक है। क्योंकि अपन कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हैं अपन थियोडोलाइट, और थियोडोलाइट आपको पता है कि वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल दोनों एंगल को अपन को एक साथ मेजर कर देता है। तो ये थीटा वन आ गया, और इस पॉइंट से जो है इसको कोइंसाइड किया और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिया, इस पॉइंट को कोइंसाइड कर लिया, और ये एंगल आ गया थीटा टू। जब theta one and theta two angle आ गया तो अपना थीटा थीटा थ्री जो होगा इजीली निकल जाएगा, क्योंकि वन एटी में से माइनस कर दिया theta one plus theta two, ठीक है। अब जब अपने पास में और एक डिस्टेंस अपन को पता है, तीनों एंगल पता है, तो अपन क्या करें, ट्रायंगल जो आपका बनता है तो उस ट्रायंगल के अंदर अपन क्या करेंगे, एक रूल लगा देंगे जिसको बोलते हैं साइन रूल। और साइन रूल की हेल्प से अपन क्या करेंगे कि ये डिस्टेंस भी पता कर लेंगे, ये डिस्टेंस भी आपको पता चल जाएगी। जब आपके पास में ये डिस्टेंस पता चल गई या ये डिस्टेंस पता चल गई, तो कोई सा भी आप चाहे इस पॉइंट को कंसिडर कर लो, चाहे आपको इस पॉइंट से कंसिडर करके इसका जो आपकी ये हाइट है इसका एलिवेशन आप जो पता कर सकते हैं। यानी कि जो आपका क्यू पॉइंट होगा यहाँ पे, इस क्यू पॉइंट का with respect to the base, ये यहाँ पे जो आपका बेस है या यहाँ पे जो बेंच मार्क आपका, इस बेंच मार्क से अपन जो है क्या कर सकते हैं, एलिवेशन पता कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तीनों केस आपके समझ में आएंगे, केस नंबर फर्स्ट, ठीक है, case number second and case number third. यानी कि ये क्या अपना, ये कौन सा केस हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डिफरेंट वर्टिकल प्लेन। क्या हो जाएगा, different vertical plane, vertical plane, ठीक है, वर्टिकल प्लेन। ये चीज क्लियर है। चलो अब इनको अपन आगे जो डिराइव करेंगे बिल्कुल डिटेल से पढ़ेंगे। अभी आपको एग्जांपल के लिए देखना था कि इस तरीके से अपन कैसे ये अल्फा एंगल निकलेगा, कैसे अल्फा टू निकलेगा, कैसे साइन रूल लगेगा उसके बारे में, और यहाँ से किस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, तो उनकी भी अपन बात करेंगे। तो I hope आपको जो ये तीनों केस समझ में आए होंगे। अब अपन बात करते हैं वन बाय वन, यानी कि जो तीनों केसेस है उसको जो वन बाय वन अपन पढ़ लेते हैं। तो इसको जो मैं यहाँ से एक बार मिटा देता हूँ, रब कर देता हूँ, और अपन लिखते हैं केस नंबर फर्स्ट, ठीक है, केस फर्स्ट। तो केस फर्स्ट अपना क्या कहता है कि बेस ऑफ ऑब्जेक्ट एक्सेसिबल। क्या कहता है, बेस ऑफ ऑब्जेक्ट एक्सेसिबल। चलो फटाफट से जो देख लेते हैं। तो यहाँ पे अपना यहाँ लिखता हूं मैं केस नंबर फर्स्ट, ठीक है। फर्स्ट केस क्या था कि base of object, base of object accessible, accessible, ठीक है, ये अपना फर्स्ट था। और ये केस अपना क्या था, फर्स्ट केस था। तो इस केस के अंदर आप देखेंगे, मैं आपको एक पहले एक डायग्राम बना देते हैं, उस डायग्राम के अकॉर्डिंग अपन क्या कर लेंगे, एक सॉल्यूशन यानी कि उसका डेरिवेशन कर लेंगे। तो ये एक डायग्राम अपन जो बनाते हैं, दो मिनट लगेगी डायग्राम बनाने में, ठीक है। ये अपना कोई ग्राउंड है, बनाते चलना, देखिए किस तरीके से जो मैं बना रहा हूँ। और यहाँ पे कोई भी आपका एक ऑब्जेक्ट है, ये मैं एक बिल्डिंग का ही बना देता हूँ, चलो ठीक है, ये बिल्डिंग मान लेते हैं अपन, एक बिल्डिंग है, बुर्ज खलीफा नहीं है बेटा ये, ठीक है, ये अपनी कोई भी एक बिल्डिंग है, इंडिया के अंदर ही है, ठीक है। हो सकता है कि जो जयपुर से बिलोंग कर रहे हो उनको पता हो कि जयपुर के अंदर है। इस तरीके से आपकी एक बिल्डिंग है और आपको एक पॉइंट दिया है, बेस जो यहाँ पे दे दिया, इस पॉइंट को नाम दे देता हूँ मैं, क्या नाम दिया मैंने इसके अंदर, पी नाम दिया है, ठीक है, ये इसको नाम दे दिया मैंने पी, और ये पॉइंट दे दिया मैंने Q1, ठीक है, ये पॉइंट दे दिया मैंने Q1। ये जो आपका इसका टॉप है इसको नाम दे दिया मैंने Q, इसको नाम दे दिया Q। अब क्या किया, और आपको एक कहीं ना कहीं क्या दिया हुआ है, एक बेंचमार्क दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, एक बेंचमार्क दिया हुआ है, इसी ग्राउंड पे होगा कहीं ना कहीं कोई पॉइंट है, ठीक है, इसी ग्राउंड पे एक पॉइंट है जिसको मैंने नाम दे दिया बेंचमार्क। और इस बेंचमार्क का आरएल अपन को पता है, इस बेंचमार्क का आरएल अपन को पता है। अब अपन को क्या है, इस पॉइंट की, ये जो पॉइंट है इसका आरएल पता करना है, ठीक है, आरएल ऑफ क्यू, यानी क्यू का आरएल अपन को पता करना है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट मैंने लगाया, ठीक है, एक इंस्ट्रूमेंट मैंने यहाँ पे लगाया, और ये इंस्ट्रूमेंट कौन सा था मेरा, ये था थियोडोलाइट, ठीक है, थियोडोलाइट मैंने यहाँ पे लगा दिया। अब देखो, एक मैंने यहाँ पे स्टाफ रखी, पहले नोट कर लिया मैंने बेंचमार्क, ठीक है, यानी कि इसको कह सकते हैं अपन बैक साइड रीडिंग, क्या कह सकते हैं, बैक साइड रीडिंग, और इसको नाम दे दिया मैंने एस, ठीक है, यानी कि स्टाफ रीडिंग, क्या नाम दिया, एस मीन्स स्टाफ रीडिंग, ठीक है। थोड़ा सा अपन जो है कलर चेंज करके लिखते हैं, अच्छा सा लगेगा और आपको दिख भी जाएगा, ठीक है, ये एस नाम दे दिया मैंने इसको। अब यहां से आपको पता है ये सीधी इस तरीके से एक लाइन निकलेगी, ठीक है, जिसको अपन बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं अपन, हॉरिजॉन्टल लाइन। और यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपका ये जो रहेगी, ये इस हाइट को मैं नाम दे देता हूँ, इस हाइट को मैंने नाम दे दिया एच ओ आई, यानी कि हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। क्या नाम दिया इसको, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट, और इसको मैं डिनोट कर रहा हूँ एच डैश से। इसको किससे डिनोट कर रहा हूँ मैं, इसको मैंने, हाँ बिल्कुल एच डैश से मैंने डिनोट किया है। अब एच डैश से डिनोट करने का मीन्स है कि यहाँ से यहाँ तक की हाइट भी आपकी क्या हो जाएगी, ये भी आपकी एच डैश होगी, होगी कि नहीं होगी, ठीक है, ये भी आपकी क्या हो जाएगी, एच डैश हो जाएगी।
अब क्या किया मैंने, और इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है, यानी कि इस पॉइंट से पी पॉइंट से, पी पॉइंट से लेके जो आपका क्यू डैश पॉइंट है यहाँ तक की डिस्टेंस कोई ना कोई डी है, कोई ना कोई डी है, ठीक है, डी है यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस। अब क्या किया कि पता है कि बेस अपना क्या है, एक्सेसिबल है, ऑब्जेक्ट जो आपका यानी बेस ऑफ ऑब्जेक्ट, ये जो ऑब्जेक्ट है इसका बेस अपना क्या है, एक्सेसिबल है। अब यहाँ से मैंने इसको जो है, जो आपका थियोडोलाइट लगा हुआ है, ठीक है, थियोडोलाइट की जो टेलीस्कोप थी पहले बिल्कुल हॉरिजॉन्टल थी, उसको मैंने कर दिया यूं, ठीक है, यानी कि इसको यहाँ से जो हॉरिजॉन्टल देख रही थी इसको मैंने घुमाया यूं और देख लिया ऊपर वाले यानी क्यू पॉइंट को कोइंसाइड कर लिया। तो यहाँ से मैंने क्या देखा, मैंने देखा क्यू पॉइंट, ठीक है, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया क्या, चलेगा, ठीक है, ये, ठीक है, इसको क्यू पॉइंट को मैंने कोइंसाइड किया, क्यू पॉइंट को कोइंसाइड कर लिया, तो इनके बीच में मेरा एक एंगल निकल के आया और उस एंगल का मैंने नाम दे दिया, उस एंगल को मैं मानता हूं अल्फा, ठीक है। उस एंगल को मैंने क्या लिखा, उस एंगल को मैंने लिख दिया। ये क्या है, ये अपना जो इंस्ट्रूमेंट था, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट था, इंस्ट्रूमेंट का नाम जो है आपको पता है, इंस्ट्रूमेंट कौन सा है, थियोडोलाइट है। और इस पॉइंट यानी कि ये आपको कहाँ से देख रहा है, ए पॉइंट से कहीं ना कहीं देख रहा है, ए पॉइंट से कहीं ना कहीं देख रहा है। तो अब आपको पता है कि ये यहाँ से यहाँ तक और ये जो डिस्टेंस आपकी बची है इसको मैंने नाम दे दिया एच, यानी कि ये क्या अपनी ये यहाँ से यहाँ तक तो आपकी हो गई और ये यहाँ से यहाँ तक क्या है, इसको नाम दिया मैंने एच, ठीक है। एच का मीन्स है कि इस बिल्डिंग की यहाँ से लेके यहाँ तक की कोई हाइट है, यहाँ से लेके यहाँ तक की कोई हाइट है। अब जो ये हाइट है इसी हाइट को अपन को पता करना है और जिस जगह पे ये आपकी हाइट है यानी कि इस पॉइंट का नाम मैं यहाँ पे दे देता हूँ क्यू डैश, इसको नाम दे दिया मैंने क्यू डैश, यानी कि क्यू डैश से लेके क्यू तक की जो हाइट है वो कितनी अपनी एच है और क्यू डैश से लेके क्यू वन तक की जो हाइट है उसको मैंने एच डैश नाम दे दिया, जो आपकी क्या है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट है। क्लियर है यहाँ तक? तो अब यहाँ से जो है आप इसको लिख सकते हैं, इसके अंदर जो मैंने लिखा है, ठीक है, जो आपके यहाँ पे जो, जो भी मार्किंग अपन ने करी है तो उसको आप लिख सकते हो कि आपका P जो है वो आपका इंस्ट्रूमेंट स्टेशन है, ये जो आपका P है, ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं इसको भी मैं कलर चेंज करके लिख देता हूँ, ये P, ठीक है, P, ये P, ये हो जाएगा आपका Q, ठीक है, Q, ठीक है, तो ये हो जाएगा, यानी कि यहां से आप लिखेंगे P आपका क्या है, इंस्ट्रूमेंट स्टेशन है, पता होना चाहिए आपको, इंस्ट्रूमेंट स्टेशन, स्टेशन, ठीक है। P के बाद में अगर मैं बात करूं और क्या लिखा है अपन इसके अंदर, Q जो आपका है, Q है वो point to be, point to be observed, Q point अपना क्या है, Q क्या है आपका पॉइंट टू बी ऑब्जर्व्ड, जिसको अपन को ऑब्जर्व करना है, ठीक है। पी क्यू, उसके बाद में पी क्यू आ गया, क्यू डैश आपका क्या है, यहाँ पे आप लिखेंगे क्यू डैश आपका क्या है, projection of Q at horizontal plane through A. Q dash क्या है, क्यू डैश आपका प्रोजेक्शन, projection of Q, ये जो Q है आपका इसका प्रोजेक्शन आ रहा है कहीं ना कहीं Q dash पे, तो यहाँ पे आप लिखेंगे projection of Q on horizontal plane, on horizontal, horizontal plane through, through कहां से निकल रहा है ये, ए पॉइंट से, थ्रो ए। उसके बाद में आपका P आ गया, Q आ गया। अगर Q1 की मैं बात करता हूं, Q1 की अगर मैं बात करता हूं तो ये आपका क्या हो जाएगा, सॉरी H, आ, H1 जो आपका है वो हाइट एट पी पे है, H1 क्या है आपका हाइट एट पी पे, तो यहाँ पे सॉरी H dash आपका हो जाएगा height of instrument at P point पे, ठीक है। उसके बाद में एच डैश के, एच डैश नहीं, आ, एच डैश, ठीक है, एच डैश के बाद में मैंने यहाँ पे लिखा है अपना क्या है, और क्यू डैश हो गया, एच डैश हो गया, ए क्या आपका centre of the instrument, A और लिखा है, ए क्या आपका centre of, centre of instrument, ये सबको पता है, ठीक है, ये अपन को पता है सेंटर ऑफ इंस्ट्रूमेंट। ये अपनी कुछ इसके, आ, ये है। और डी की अगर मैं बात करता हूं तो ये आपकी क्या है, डी क्या है आपका distance, distance from instrument station to, to object, to base of the object, to base of object, ये क्या है, ये अपनी एक डी है, डी डिस्टेंस है, ठीक है। तो अब ये क्या कहता है अपन को, अगर मैं बात करता हूँ डी की, ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ डी, आपका पता है कि ए से लेके क्यू डैश तक की डिस्टेंस हो जाएगी, ठीक है। और एच आपका क्या है, अगर एच की मैं बात करता हूँ तो एच क्या है, एच आपका क्या हो जाएगा, ये डिस्टेंस है क्यू से, क्यू डैश से लेके क्यू तक की, क्यू डैश से क्यू तक, ठीक है, क्यू डैश टू क्यू आपकी जो हाइट है, डिस्टेंस नहीं कह सकते इसको, जो अपन बोलेंगे हाइट। तो अब यहां से अगर मैं लगा देता हूं trigonometry, अगर मैं लगा देता हूं trigonometry किस किस के बीच में, आपका एक देखो ट्रायंगल बन रहा है A Q and Q dash, क्या A Q and Q dash, आपको पता है कि कहीं ना कहीं ये आपका यहाँ पे एक 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, तो ये एक आपका क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। पहले आप जो ये लिखेंगे उसके बाद में जो इसको रब कर देता हूं और यहाँ पे अपन इसके करते हैं एक बार पोस्टमार्टम, ठीक है, इसका करते हैं अपन डेरिवेशन, ठीक है। तो आप देखेंगे कि in triangle, in triangle A Q और Q dash, A Q and Q dash, अब इसके अंदर आपको पता है कि जब अपन को बेस पता हो, एच आई पता हो, तो यहां से मैं कह सकता हूं कि अगर आपने देखा होगा कि अपन एल एल बटे के के जो पढ़ते हैं या जो होता है आपका परपेंडिकुलर बेस परपेंडिकुलर, ठीक है, पाकिस्तान भूखा प्यासा एंड हिंदुस्तान हरा भरा, ठीक है। ये आप जो है हिंदी मीडियम वाले ये पढ़ते हैं और इंग्लिश मीडियम वाले इसको पढ़ते हैं। तो आपको पता है कि साइन कोस टेन, टेन क्या होता है अपना, टेन क्या हो जाएगा, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर आपका कौन सा होगा, एच, और बेस कौन सा होगा आपका, डी, ठीक है। अल्फा एंगल मेरा है, तो यहां से अगर मैं लिख सकता हूं इसको कि d is equal to, या यहां से आप लिखोगे कि tan alpha is equal to क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बेस, परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, एच अपॉन बेस क्या हो जाएगा, डी, ठीक है, डी। अब मेरे को क्या पता करना है, क्योंकि मेरे को क्या चाहिए, जो आपका डी है, डी अपन को दिया हुआ रहेगा, डी अपन को दिया हुआ रहेगा, तो यहाँ से और अल्फा अपन जो मेजर कर सकते हैं, तो अपन को क्या निकालना है, एच निकालना है। तो एच निकालने के लिए आपको पता होगा एच क्या हो जाएगा आपका, डी, डी को मल्टीप्लाई कर दिया, डी टेन अल्फा क्या हो जाएगा, डी टेन अल्फा। तो ये हो जाएगी आपकी एच हाइट, ये क्या हो जाएगी, एच हाइट। कौन सी हाइट, ये वाली हाइट, ठीक है। ये आपका एच निकल के आ गया। अब यहां से आपको पता है कि जो एच ओ आई यानी कि एच डैश की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे एक आ जाएगा आपका एच डैश है, इसको मैंने लिखा है एच ओ आई, ठीक है। तो एच ओ आई आपका क्या होता है, R L, R L of station, जो भी आपका इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ है, R L of instrument station लिख लो आप, इंस्ट्रूमेंट स्टेशन प्लस जो आपका बैक साइड रीडिंग होती है यानी कि एस, जिसको मैंने नाम दिया एस। एक तो आप इस तरीके से निकाल सकते हो इंस्ट्रूमेंट का, अगर आपको ये कब होगा, जब आपको इंस्ट्रूमेंट स्टेशन यानी कि इस पी पॉइंट का आरएल अगर पता हो, इस पी पॉइंट का आरएल पता हो। अगर पी पॉइंट का आरएल पता नहीं है और कोई बेंचमार्क अगर आपको दिया हुआ है और इस बेंचमार्क का आरएल आपको पता है, इस बेंचमार्क का अगर आरएल आपको पता है, तो यहां से आप लिखेंगे कि इफ, यहां पे आप लिखना कि if, if we know, या जो है if R L of, R L of benchmark, benchmark is known, known then, then क्या हो जाएगा आपका, देन अगर मैं बात करता हूं कि अपनी एच डैश क्या होगी, H dash is equal to क्या हो जाएगा, R L of benchmark plus R L of benchmark, benchmark का आर एल प्लस को क्या हो जाएगा अपना एस, यानी कि स्टाफ रीडिंग, क्या स्टाफ रीडिंग। और ये अपन जो है कल की क्लास के अंदर भी कर चुके थे, ठीक है। कल की क्लास के अंदर भी अपन ने किया था कि कैसे आपकी जो है स्टाफ रीडिंग घटती है या बढ़ती है, ठीक है। तो ये अपना एक सिंपल सा, यानी कि अगर बात करें कि अगर आपका डिस्टेंस अगर एक्सेसिबल है तो सिंपल सा आपको क्या निकालना है, सिंपल से आपको एच हाइट निकालनी है, ठीक है। और ये आपको पता चल गया है जब अपन को बेंचमार्क दिया हो आरएल का। अब मुद्दा क्या है कि आपको आरएल ऑफ क्यू पता करना है, आरएल ऑफ क्यू पता करना है, तो यहां से क्या लिखेंगे आप, आरएल ऑफ क्यू। अगर आरएल ऑफ क्यू की मैं बात करूंगा तो आरएल ऑफ क्यू आपका क्या हो जाएगा, एक तो जाएगा RL of point P, RL of station, station कौन सा, पी स्टेशन, पी स्टेशन का आरएल प्लस इस पी का आरएल पता चल गया, तो आपको क्या निकाल ऐड करना है इसके अंदर, एच डैश ऐड करोगे प्लस आपको एच ऐड करना है। तो एक तो ये हो गया, ठीक है, ये क्या निकल जाएगा अपना R L of Q, R L of Q आपको जो है पता चल जाएगा। और आपको पता है कि ये एच कहां से आया, ये एच आया डी टेन अल्फा से। कहां से आया, इस एच की क्या वैल्यू है, डी टेन अल्फा। तो आपको जो कहीं किसी बुक्स के अंदर इस तरीके से अगर मिल जाए कि R L of station plus P plus H plus D tan alpha, तो वो भी आपका सही है। और यहाँ पे मैंने डायरेक्ट एच लिख दिया क्योंकि एच की वैल्यू मैं यहाँ पे पहले निकाल चुका हूँ, एच की वैल्यू यहाँ पे मैं पहले निकाल चुका हूं, ठीक है। और अगर दूसरे केस में, ये तो हो गया आपका ये वाला केस जो मैंने बताया कि एच डैश, अगर आपको बेंचमार्क का आर एल दिया हो तो आप क्या निकालोगे कि आर एल ऑफ क्यू, अगर आपको बेंचमार्क का आर एल दिया है तो क्या हो जाएगा आपका R L of Q is equal to R L of benchmark, station की जगह क्या जाएगा बेंचमार्क प्लस आपका वही H dash plus D tan alpha, plus D tan alpha. तो ये दोनों केस आपको याद रखने हैं कि अगर आपको बेंचमार्क का आरएल दिया हुआ है तो आप क्या निकालोगे, आप एक जो क्यों आपका पॉइंट है, ठीक है, तो इस पॉइंट का आरएल पता करने के लिए आप ये वाला फॉर्मूला लगाओगे। अगर आपको इंस्ट्रूमेंट स्टेशन का आरएल दिया हुआ है तो आपको ये वाला फॉर्मूला लगा देना है, ठीक है। तो ये अपना फर्स्ट केस था, यानी केस फर्स्ट अपना था कि जब अपना बेस एक्सेसिबल हो तो उस पर अपन जो है किस तरीके से, किस तरीके से जो फाइंड आउट करते हैं एलिवेशन, ठीक है, एलिवेशन कैसे फाइंड आउट अपन करते हैं, हम्म, ठीक है। चलो अब जो अपना levelling यानी trigonometric levelling के अंदर मैंने आपको आज केस फर्स्ट करवाया, ठीक है, केस सेकंड की और केस थर्ड की बात जो है अपन अगली क्लास के अंदर करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, यानी कि मैंने बोला था आपको कि जब भी अपन जो ये क्लास एंड करेंगे तो उसमें जो है मैं आपको एक कर्वेचर रिफ्लेक्शन करेक्शन से एक क्वेश्चन या कंबाइंड करेक्शन से आपका जो है एक क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। तो आपके एग्जामिनेशन के अंदर किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपको एक सिंपल सा क्वेश्चन दिया है कि a level is set up at a point 150 metre from A, यानी कि ए पॉइंट से एक तो आपका 150 मीटर दूरी पे है, and 100 metre from B, B point से आपका क्या है 100 मीटर की दूरी पे कोई लेवल है जो आपका क्या है सेटअप किया हुआ है। द ऑब्जर्व्ड स्टाफ रीडिंग, ध्यान देना, the observed staff reading at A, ठीक है, at A and sorry A and B पे आपका दिया हुआ है कि ए पे दिया 2.525 एंड बी पे दिया 1.755 मीटर, ठीक है, ध्यान देना ये मीटर है, ठीक है, यहाँ पे जो आप लिख लेना इसको, ये क्या अपना मीटर में, मीटर, ठीक है, ये आपका क्या है मीटर के अंदर रेस्पेक्टिवली मीटर के अंदर है। Find the true difference of level between A and B, A and B के बीच में आपको ट्रू डिफरेंस बताना है, ठीक है, विद कंबाइंड करेक्शन, ठीक है, कंबाइंड जो आपका इफेक्ट जो आता है कर्वेचर और रिफ्लेक्शन की वजह से, तो उसको आपको कंसीडर करना है। चलो ठीक है, इसको सोल्व करते हैं कि आपको किस तरीके से सोल्व करना है। सिंपल सा क्वेश्चन है और दो मिनट का क्वेश्चन अगर आप करोगे, लेकिन मेरे को समझाने में हो सकता है कि आपको पाँच से सात मिनट लग जाए। तो आपको देख लेना है कि आपका कोई अर्थ है इस तरीके से, और यहाँ पे आपका पॉइंट दिया हुआ है, यानी कि ए और बी पॉइंट पे the observed staff reading at A और बी, यानी कि कोई भी आपका एक तो पॉइंट दिया हुआ होगा, ये आपका पॉइंट है सपोज that ए, ठीक है, और ये पॉइंट हो जाएगा आपका बी, ठीक है, ये पॉइंट हो गया आपका बी, ठीक है। कोई भी दो पॉइंट है अर्थ सरफेस पे, ये आपका अर्थ का सरफेस है, ठीक है, अर्थ सरफेस है कुछ इस तरीके से, ग्राउंड हो सकता है, तो ये आपका अर्थ सरफेस है। इस अर्थ सरफेस पे आपके दो पॉइंट दिए हुए हैं और यहाँ पे कहीं ना कहीं बीच में एक लगा हुआ है आपका levelling इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, लेवल इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ कहीं ना कहीं बीच के अंदर। तो क्या कह रहा है ये कि a level is set up at a point 150 metre from A. A point से तो कितना दूरी पे है ये, ए पॉइंट से 150 मीटर की दूरी पे है, ठीक है। ये आपका जो इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ है ये ए पॉइंट से 150 मीटर की दूरी पे है and 100 metre from B, B point से आपका कितनी दूरी पे है, 100 मीटर की दूरी पे, ठीक है, 100 मीटर की दूरी पे है। समझ में आया? तो अब ये क्या कह रहा है कि ऑब्जर्व स्टाफ रीडिंग, अब यहां से जो स्टाफ रीडिंग पड़ी है ध्यान से देखना, ये जो स्टाफ रीडिंग पड़ी है इसको मैं बड़ा कर देता हूं, और ये स्टाफ रीडिंग कुछ यहाँ पे इस तरीके से पड़ी है। तो staff reading at A and B, A पे पड़ा आपका 2.525 मीटर और बी पे पड़ी है कितनी, 1.755 मीटर। क्लियर है, ठीक है। ये आपको कुछ क्वेश्चन के अंदर इस तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। ये क्वेश्चन में आपको कुछ इस तरीके से दिया हुआ, और ये क्या आपका एक स्टेशन है, ये क्या अपना एक स्टेशन है। अब देखो क्वेश्चन किस तरीके से करते हैं अपन कि जब भी आपको कर्वेचर और रिफ्रैक्शन, जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो वहां पे यानी कि अगर ट्रू डिफरेंस अगर पता करना हो तो वहां पे अपन को करेक्शन देना होता है, किसकी वजह से, कर्वेचर एंड रिफ्रैक्शन, ठीक है, यानी कि कंबाइंड करेक्शन अपन को देना पड़ता है कर्वेचर की वजह से भी और रिफ्रैक्शन की वजह से। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि कहीं ना कहीं इसकी जो है, अगर मैं बात करता हूं इसी डायग्राम की, तो यहां से आपका ये तो क्या ही हो तो हॉरिजॉन्टली, हॉरिजॉन्टली अपन को मेजर किया, जबकि इसकी लेवल लाइन कहां पे आनी चाहिए थी, इस जगह पे आनी चाहिए थी, यहाँ पे आनी चाहिए थी नहीं आनी चाहिए थी, बिल्कुल आनी चाहिए थी, ठीक है। तो एग्जैक्ट अगर आप जो ओनली कर्वेचर का करेक्शन लगाते तो रीडिंग यहाँ पे आनी चाहिए थी, ठीक है, आनी चाहिए थी। लेकिन अगर कंबाइंड करेक्शन अपन लगाते हैं तो आपको पता है कि लाइन ऑफ साइट किससे थोड़ा सा ऊपर होती है, ठीक है। ये तो हो गई आपकी लेवल लाइन, क्या हो गई है लेवल लाइन, कल की क्लास में बात करी थी, ये भी आपकी क्या हो गई, ये हो गई आपकी लेवल लाइन, ठीक है। और इसकी वजह से यानी कि रिफ्लेक्शन की वजह से थोड़ा सा ऊपर उठ जाती है, और इसको अपन क्या बोलते हैं, ये होती है आपकी लाइन ऑफ साइट, क्या होती है, लाइन ऑफ साइट, ठीक है। और ये से आपकी क्या है, ये, ये भी क्या है, लाइन ऑफ साइट है, लाइन ऑफ साइट, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इस इंस्ट्रूमेंट ने अपन को रीडिंग इस जगह की पढ़ के दी है, इस जगह की, की अपन को पढ़ के दी है, ठीक है। तो यानी कि यहां पर, यहां पर अपनी एक्चुअल रीडिंग क्या आएगी, यहां पर अपनी एक्चुअल रीडिंग क्या आएगी, क्योंकि अपन को यहां पे इसने हॉरिजॉन्टली पढ़ा है, ठीक है, और अपन को निकालनी है इस जगह की, ठीक है। तो अगर मैं combined correction at A, A point पे अगर कंबाइंड करेक्शन लगाता हूं तो यहाँ पे जो है कंबाइंड करेक्शन एट ए, Combined correction at a point, ठीक है। ए पॉइंट पे अगर मैंने लगाया करेक्शन, कौन से पॉइंट पे, इस वाले पॉइंट पे, तो आपको पता है कंबाइंड करेक्शन कितना होता था, zero point zero six seven two six, sorry six seven two seven, six seven, हाँ six seven two seven D square होता था कि नहीं होता था। और यहाँ पे आपका क्या है, डी किसके अंदर है, डी मीटर के अंदर दिया हुआ है, तब के अपन को क्या है, जब अर्थ सरफेस की अगर हम अपन बात करते हैं तो आपका अर्थ का रेडियस जो होता है, अर्थ का रेडियस आपका किलोमीटर में होता है, तो डी भी अपन क्या लेंगे, किलोमीटर के अंदर ही लेंगे। तो यहाँ से जो है आपको पता है कि ऐसे यहाँ तक डिस्टेंस कितनी है, अगर इसको मैं किलोमीटर में चेंज करता हूँ तो ये मेरा हो जाएगा zero point one five kilometre, zero point one five kilometre होगा कि नहीं होगा, मीटर को अगर चेंज किया तो यहाँ पे कितना हो जाएगा zero point zero six seven two seven into zero point one five का स्क्वायर। अगर जब इसको आप सोल्व करोगे तो इसको सोल्व करने पे जो वैल्यू आती है वो आएगी आपकी zero point zero point zero zero one four, zero point zero zero one four metre, ठीक है, zero point zero zero one four metre. ये कौन सा करेक्शन लगा अपन को, ए पॉइंट का करेक्शन, ए पॉइंट पे करेक्शन आया। तो अगर मैं बात करता हूं कि जो यहां पे इस ए पॉइंट पे करेक्टेड रीडिंग क्या होगी, तो यहां पे आप लिखेंगे correct reading, correct reading at A. A point पे करेक्ट रीडिंग क्या होगी कि आपको पता है कि अपन क्या है, यहां से देखो ऊपर से नीचे की तरफ देख रहे हैं, मतलब आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, यानी कि अपन किस में देख रहे हैं, डिप्रेशन में देख रहे हैं, ठीक है, डिप्रेशन। और मैंने आपको कल लास्ट में एक नोट लिखवाया था कि जब भी आप डिप्रेशन में देखते हो तो आपका क्या होता है, एरर हमेशा पॉजिटिव होता है और करेक्शन हमेशा नेगेटिव होता है। अगर आप जो एलिवेशन में देखते हो तो उसका जस्ट अपोजिट हो जाता है, यानी कि अगर आपका एरर जो आएगा वो क्या आएगा आपका सॉरी एरर आपका नेगेटिव होगा, करेक्शन आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो ये मैंने लास्ट में कल की क्लास के अंदर लास्ट में लास्ट के लास्ट मैंने लास्ट क्लास के अंदर बिल्कुल लास्ट एंड में मैंने जो आपको एक नोट लिखाया था, ठीक है। तो करेक्ट रीडिंग एट ए क्या हो जाएगी, ए पे एक तो रीडिंग यानी कि आपकी रीडिंग कितनी आई थी फाइव टू फाइव माइनस कितना करेक्शन लगा मेरा, यानी कि ये जो एरर आया कितना है, इतना एरर आया यानी कि बढ़ गया एरर, तो इसको जो मैं करेक्शन माइनस में करूंगा तो zero point zero zero one four metre. तो आपकी करेक्टेड रीडिंग क्या हो जाएगी, और करेक्टेड रीडिंग आपकी निकल के आती है two point five two three six, two point five two three six metre. ये आपकी करेक्टेड रीडिंग हो गई ए पॉइंट पे, ठीक है। इस ए पॉइंट में यानी कि इस पॉइंट की जो रीडिंग आपकी कितनी आई two point five two three five metre, ठीक है, इस वाले पॉइंट की, इस वाले पॉइंट पे, ठीक है। ऐसे अपन बी की बात करेंगे, ये तो मैंने बात करी ए की, और यहाँ पे मैं बात करता हूं combined correction, combined correction at B point, ठीक है, बी पॉइंट पे। तो बी पॉइंट पे कंबाइंड करेक्शन कितना हो जाएगा, कंबाइंड करेक्शन की वैल्यू ये रहेगी आपकी zero point zero six seven two seven D का स्क्वायर, और डी की वैल्यू आप क्या रखेंगे यहाँ पे, ये यानी कि zero point one kilometre, zero point one kilometre. तो यहाँ पे मैंने रखा zero point zero zero point zero Six seven two seven into zero point one का स्क्वायर। जब इसको आगे आप सोल्व करोगे तो ये निकल के आएगा आपका zero point zero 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 six seven two, zero point zero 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 six seven two metre, ठीक है। ये आपका करेक्शन निकल के आया किसकी वजह से, due to curvature and refraction की वजह से, due to curvature and refraction की वजह से। तो अगर मैं करेक्ट रीडिंग की बात करता हूं, ठीक है, करेक्ट रीडिंग देखना, टेक्निकल स्टाफ नीचे दिखाई दे रहा है पूरा, ठीक है, बोर्ड पे यहां तक दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे जो आपकी करेक्ट रीडिंग क्या होगी, दिख रहा है, correct reading at B, B point पर करेक्ट रीडिंग क्या हो जाएगी कि ये तो हो गया आपका स्टार रीडिंग कितनी थी 1.755 माइनस zero point zero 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 six seven two, ठीक है, zero point zero zero six seven two. तो ये जो आपकी करेक्ट यानी कि जो करेक्ट रीडिंग कितनी आ जाएगी वो आ जाएगी आपकी 1.7543, 1.7543 मीटर, ठीक है। ये रीडिंग कहाँ की है, ये आपकी इस पॉइंट की, यानी कि इस पॉइंट पे आपका जो है कितना आया 1 पॉइंट, इस पॉइंट का, ठीक है, इस पॉइंट का मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जो आपकी लाइन ऑफ साइट है 1.757543 मीटर। अब ये क्या पूछा है इसने कि find the true difference, true difference पूछा है, तो आपको पता है कि ट्रू डिफरेंस क्या हो जाएगा। ट्रू डिफरेंस की अगर मैं बात करता हूं, true difference between A and B, A and B कितना हो जाएगा, तो आपका ए है, ए कितना आया था two point two point five two three six, five two three six minus minus कितना कर दिया मैंने one point seven five four three, one point seven five four three. अगर इसको मैं माइनस करता हूं तो मेरा डिफरेंस जो निकल के आया वो आया zero point seven six nine two, zero point seven six nine two metre. कितना आया zero point six seven nine two metre, जो आपका क्या शो कर रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं आपका बी पॉइंट नीचे है किससे, ए पॉइंट से। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं falling from B to A, यानी कि क्या हो जाएगा fall from B to A, ठीक है, बी से बी, बी टू ए की तरफ आपका क्या हो रहा है, फॉलिंग हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके का क्वेश्चन आपसे किससे, यानी कि जो आपका करेक्शन होता है, यानी कि जो करेक्शन होता है किसका correction, due to curvature, curvature and refraction, ठीक है, कर्वेचर एंड रिफ्रैक्शन की वजह से जो करेक्शन होता है, तो इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था और ऐसे ही क्वेश्चन आपसे जो है ईएस गेट लेवल के एग्जामिनेशन के अंदर या जो आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है, कोई भी स्टेट लेवल या सेंट्रल लेवल का जो एग्जाम होता है, उसके अंदर इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। कुछ नहीं करना आपको, ओनली दो लाइन का क्वेश्चन था, ठीक है। दो लाइन का क्वेश्चन मीन्स आपको डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू रखनी थी, ठीक है, ये माइनस करना था, ये वैल्यू रखनी थी, ये माइनस करना था, बस जिसके अंदर आपका डिफरेंस पता चल जाता है। ये आपको जो ओनली समझाने के लिए बताया गया है, ठीक है। जब भी आपका एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आए तो आपको ओनली टू लाइनर के अंदर इसको सोल्व करना है, ठीक है। तो आज की क्लास के अंदर इतना ही दोस्तों। अगली क्लास के अंदर अपन जो Trigonometrical Levelling अपना कंटिन्यू चल रहा था उसके अंदर जो दो केस बचे हुए थे उन दो केस किसके अब अपन जो है बात करेंगे, ठीक है। अगले क्लास के अंदर उन दोनों केसेस को अपन जो है फ्री कर देंगे। उसके बाद में trigonometrical levelling से किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे उससे भी अपन जो है क्वेश्चन की बात करेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास के अंदर इतना ही। और अगर आपको क्लास अच्छी लग रही हो, सेशन अच्छा लग रहा हो, तो आप जो एक बार वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के पास में शेयर करें, ये मेरी आपसे जो है गुजारिश है, ठीक है। तो आज की क्लास के अंदर इतना ही। Thank you, thank you so much.